हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम पहली कविता के प्रश्न उत्तर करेंगे। सबसे पहले करेंगे हम पाठ से, मेरी समझ से का नीचे दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है, उसके सामने तारा बनाइए। तो बच्चों, यहाँ पे ना आपको प्रश्न दिए गए हैं, आपको ये बताना है कि ये जो प्रश्न है इनमें से सबसे सटीक उत्तर कौन सा है, सबसे सही उत्तर कौन सा है, ठीक है। तो जो भी सबसे सही उत्तर होगा आपको उसके सामने क्या बनाना है, तारा बनाने, स्टार बनाने, ठीक है। तो पहला प्रश्न है, कविता में नव जीवन की ले अंगड़ाई किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो बच्चों किसके लिए यूज हुआ है? अंकुर के लिए यूज हुआ है। प्रश्न नंबर दो, नीले नयनों सा ये अंबर, काली पुतली से ये जलधर में काली पुतली है। तो बच्चों काली पुतली किसे बोले? बादल को। अब है खा, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए कि आपने ये उत्तर क्यों चुने। तो देखिए बच्चों, आप पहले का लिख दोगे, मैंने अंकुर विकल्प इसलिए चुना क्योंकि कविता में कवि ने कहा है कि वर्षा की पहली बूंद जब धरती पर गिरती है तो धरती के अंदर छुपे बीज में से अंकुर फूटकर बाहर निकल आता है, जैसे वह बीज नया जीवन पाकर अंगड़ाई लेकर जग गया हो। अब आप दूसरे का लिखोगे, मैंने बादल विकल्प इसलिए चुना क्योंकि कविता में कवि ने नीला आसमान नीली आंखों के समान बताया है और काले बादल आंखों की काली पुतली के समान। तो बच्चों कविता में कवि ने क्या बताया कि जो नीला आसमान है वो किसके समान है? वो नीली आंखों के समान है। और जो काले बादल हैं वो किसके समान है? तो हमारी आंखों में जो काली पुतली होती है ना उसके समान है, ठीक है। अब नेक्स्ट है, मिलकर करें मिलान। यहाँ पे आपको बच्चों कविता की पंक्तियां दी गई हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, ये जो पंक्ति है ना, तो जिन शब्दों के नीचे लाइन खींची हुई है, रेखा खींची हुई है, आपको क्या करना है, आपको उनको उनके सही भावार्थ से मैच करना है, ठीक है। पहला है, आसमान में उड़ता सागर लगा बिजलियों के स्वर्णिम पर। तो बच्चों उड़ता सागर का क्या अर्थ है? तो उड़ता सागर किसे बोला गया है? बादल को बोला गया है, ठीक है। फिर दूसरा है, बजा नगाड़े जगा रहे हैं बादल धर, धरती की तरुणाई। तो बच्चों बजा नगाड़े किसे बोला गया है? मेघ गर्जन।
सॉरी मेघ गरजना, ठीक है। तो जो बादल गरजते हैं तो उनकी गर्जन को क्या बोला गया है? नगाड़े, सॉरी बजा नगाड़े, ठीक है। फिर तीसरा है नी, नीले नैनों सा ये अंबर, काली पुतली से ये जलधर। तो बच्चों नीले नैनों किसे बोला गया है? आकाश को बोला गया है। फिर है वसुंधरा की रोमावली सी हरी दूब फुल की मुस्काई। तो बच्चों रोमावली सी कौन है? तो रोमावली सी जो है वो किसको बोला गया है? हरी दूब को। अभी हरी दूब क्या है? तो हरी दूब जो है एक तरह की घास है, ओके। अब हम करेंगे पंक्तियों पर चर्चा। कविता में से चुनकर कुछ पंक्तियां नीचे दी गई हैं, इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार कक्षा में अपने समूह में साझा कीजिए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। तो बच्चों यहाँ पे ना आपको पंक्तियां दी गई हैं, ठीक है। आपको क्या बताना है? आपको इन पंक्तियों का अर्थ बताना है। तो पहली पंक्तियां हैं, आसमान में उड़ता सागर लगा बिजलियों के स्वर्णिम पर, बजा नगाड़े जगा रहे हैं बादल धरती की तरुणाई। क्या अर्थ है इसका? कवि कहते हैं कि आसमान में जल रूपी बादलों में बिजली चमक रही है और ऐसा लग रहा है जैसे सागर बिजली के सुनहरे पंख लगाकर आसमान में उड़ रहा हो। तो बच्चों कवि ने क्या बोले? कवि ने ये बोला है कि आसमान में जो जल रूपी बादल हैं उनको देख के कैसा लग रहा है कि बिजली जो है उनमें चमक रही है। और सागर कैसा लग रहा है? तो सागर कैसा लग रहा है? वो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि वो बिजली के सुनहरे पंख लगा के, बिजली के जो गोल्डन पंख हैं उनको लगा के वो आसमान में उड़ रहा हो, ठीक है। बादल जब गरजते हैं तो ऐसा आभास होता है कि वो नगाड़े बजा बजाकर धरती की युवावस्था को जगा रहे हों। तो बच्चों युवावस्था किसे कहते हैं? यूथ को। अब जब बादल गरज रहे हैं तो कैसा लग रहा है? बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि वो नगाड़े बजाकर किसे उठा, उठा रहे हैं? वो धरती की युवावस्था को जगा रहे हैं, धरती की जो यूथ है उसको जगा रहे हैं। अब नेक्स्ट है, नीले नैनो सा ये अंबर, काली पुतली से ये जलधर, करुणा विगलित अश्रु बहाकर धरती की चिर प्यास बुझाई। तो बच्चों इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कवि नीले आसमान को नीली आंखों के समान और काले बादलों को आंखों की काली पुतली के समान बता रहे हैं। धरती के कष्टों से दुखी होकर बादल बारिश के रूप में आंसू बहाकर दया दिखाते हैं। इससे धरती की पुरानी प्यास बुझ जाती है और वह ताजगी से भर जाती है। तो देखिए बच्चों, कवि जो हैं वो क्या कह रहे हैं? वो नीले आसमान को नीली आंखों के समान बता रहे हैं और काले बादलों को किसके समान? आंखों की जो काली पुतली होती है उसके समान बता रहे हैं। अब देखिए धरती के जो कष्ट हैं, ठीक है, धरती के जो कष्ट हैं उनसे दुखी होकर बादल क्या कर रहे हैं, वो बारिश के रूप में अपने आंसू को बहा रहे हैं और क्या दिखा रहे हैं, दया दिखा रहे हैं आंसू बहा के। अब इससे क्या हो रहा है, इससे धरती की जो पुरानी प्यास है वो बुझ रही है और धरती कैसी हो रही है, धरती में तरोताजगी आ गई है, धरती तरोताजगी से भर जाती है। ठीक है, अब नेक्स्ट है सोच विचार के लिए कविता को एक बार फिर से पढ़िए और निम्नलिखित के बारे में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। बारिश की पहली बूंद से धरती का हर्ष कैसे प्रकट होता है? तो आप लिखोगे बच्चों, बारिश की पहली बूंद पड़ते ही धरती का सूखापन खत्म हो जाता है और नए अंकुर फूट पड़ते हैं। धरती हरी भरी बन जाती है और बारिश की बूंदें धरती में नई ऊर्जा भर देती हैं। तो बच्चों ऊर्जा किसे हम कहते हैं, एनर्जी को। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कविता में आकाश और बादलों को किनके समान बताया गया है? तो आप लिखोगे कविता में आकाश को नीले नयनों के समान और बादलों को काली पुतली के समान बताया गया है। अब है कविता की रचना। आसमान में उड़ता सागर लगा बिजलियों के स्वर्णिम पर। कविता की इस पंक्ति का सामान्य अर्थ देखें तो समुद्र का आकाश में उड़ना असंभव होता है, लेकिन जब हम इस पंक्ति का भावार्थ समझते हैं तो अर्थ इस प्रकार निकलता है, समुद्र का जल बिजलियों के सुनहरे पंख लगाकर आकाश में उड़ रहा है। ऐसे प्रयोग न केवल कविता की सुंदरता बढ़ाते हैं बल्कि उसे आनंददायक भी बनाते हैं। इस कविता में ऐसे दृश्यों को पहचानें और उन पर चर्चा करें। तो देखिए बच्चों, अब जैसे कविता की पंक्ति है आसमान में उड़ता सागर लगा बिजलियों के स्वर्णिम पर। अब ये क्या है, अब ये इसमें जो बात लिखी हुई है बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। ठीक है, अब आकाश जो है वो क्या, देखिए समुद्र में आकाश कैसे उड़ सकता है, नहीं उड़ सकता ना, तो ये इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल सी बात है। लेकिन कविता की, कविता के अंदर इस पंक्ति का यूज करना क्या है, कविता की सुंदरता को बढ़ा रहा है, कविता को आनंददायक बढ़ा रहा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ऐसी कुछ और पंक्तियां लिखनी है कविता में से जो क्या हो, जो पॉसिबल नहीं हो लेकिन वो कविता को आनंददायक बना रही हैं। तो आप कौन कौन सी लिख दोगे, तो आप लिखोगे बच्चों, बजा नगाड़े जगा रहे हैं बादल धरती की तरुणाई। अब बादल जो है, देखिए अब क्या है, बादल जो है वो नगाड़े तो नहीं बजा सकते ना, है ना, तो ये बात इम्पॉसिबल सी है। फिर है नीले नैनों सा ये अंबर काली पुतली से ये जलधर, तो ये बात भी पॉसिबल नहीं है। करुणा विगलित अश्रु बहाकर धरती की चीर प्यास बुझाई। ठीक है, अब नेक्स्ट है शब्द एक, अर्थ अनेक। अंकुर फूट पड़ा धरती से नवजीवन के लिए अंगड़ाई। कविता की इस पंक्ति में फूटने का अर्थ पौधे का अंकुरण है। फूट का प्रयोग अलग अलग अर्थों में किया जाता है, जैसे फूट डालना, घड़ा फूटना आदि। अब फूट शब्द का प्रयोग ऐसे वाक्यों में कीजिए जहां इसके भिन्न भिन्न अर्थ निकलते हों, जैसे अंग्रेजों की नीति थी फूट डालो और राज करो। तो देखिए बच्चा, आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको फूट शब्द से ऐसे वाक्य बनाने हैं जिनमें फूट शब्द का जो है वो अलग अलग, इसके मतलब का अलग अलग प्रयोग हो रहा हो, ठीक है। तो बच्चों पहला वाक्य आप बनाओगे, परीक्षा में असफल होने पर राकेश फूट फूट कर रोने लगा। तो यहाँ पे फूट फूट कर कर का क्या मतलब हो गया, जोर जोर से, ठीक है। फिर है नेक्स्ट आप बनाओगे, अंग्रेजों की नीति थी फूट डालो और राज करो। तो यहाँ पे फूट डालो का क्या अर्थ हो गया, विभाजन, मतलब अलग करना। फिर आप बनाओगे, बच्चों ने घड़ा फोड़ दिया। तो यहाँ पे फोड़ दिया का क्या अर्थ हो गया, टूटना, ठीक है। यहाँ पे हमने फूटना शब्द का जो है इसका अर्थ होगा टूटना। फिर है बारिश के बाद धरती पर अंकुर फूटने लगते हैं। तो यहाँ पे इसका क्या अर्थ हो गया, अंकुरण, मतलब निकलना। फिर है नेक्स्ट आप बनाओगे, आइसक्रीम की बात सुनकर रीमा के लन में लड्डू फूटने लगे। अब यहाँ पे फूटने का क्या अर्थ हो रहा है, बहुत खुश होना, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। नीले नैनों सा ये अंबर, काली पुतली से ये जलधर। कविता की इस पंक्ति में जलधर शब्द आया है। जलधर दो शब्दों से बना है, जल और धर। इस प्रकार जलधर का शाब्दिक अर्थ हुआ जल को धारण करने वाला। बादल और समुद्र दोनों ही जल धारण करते हैं, इसलिए दोनों जलधर हैं। वाक्य के संदर्भ या प्रयोग से हम जान सकेंगे कि जलधर का अर्थ समुद्र है या बादल। शब्दकोश या इंटरनेट की सहायता से धर से मिलकर कुछ शब्द और बनाइए और उनके और उनके अर्थ ढूंढकर लिखिए। तो बच्चा आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ना धर शब्द से शब्द बनाने, मतलब धर शब्द से आपको और नए शब्द बनाने और फिर आपको उनका अर्थ भी लिखना है। तो आप बनाओगे मुरलीधर, तो इसका क्या अर्थ हो जाएगा, मुरली को धारण करने वाला। और हम मुरलीधर किसे कहते हैं, मुरलीधर हम कहते हैं कृष्ण जी को। फिर है जटाधर, तो इसका क्या अर्थ हो गया, अर्थ हो गया जटा को धारण करने वाला। अब हम जटाधर किसे कहते हैं, शिव जी को। फिर है चक्रधर, तो इसका अर्थ हो जाएगा चक्र को धारण करने वाला। अब हम चक्रधर किसे कहते हैं बच्चों, विष्णु जी को। फिर है हलधर, तो इसका अर्थ हो जाएगा हल को धारण करने वाला। और ये हम किसे कहते हैं, ये हम कहते हैं बलराम को। ओके बच्चों, अब हम करेंगे शब्द पहेली। नीचे दिए गए शब्द जाल में प्रश्नों के उत्तर खोजें। बच्चों, यहाँ पे ना आपको कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आपको इनके उत्तर ये जो शब्द जाल दिया गया है इसमें ढूंढने हैं। तो देखिए, का है एक प्रकार का वाग यंत्र। तो बच्चों कौन सा है वो? वो है नगाड़ा। नगाड़ा जो है वो क्या है? वाग यंत्र है। उसके बाद है खा, आंख के लिए एक अन्य शब्द, तो क्या है? नयन। ठीक है। गा है जल को धारण करने वाला, वो क्या हो जाएगा? जलधर। एक प्रकार की घास, तो मैंने आपको बताया था क्या है? दूब। ठीक है। फिर है आंसू का समानार्थी, तो आंसू को और हम क्या कहते हैं? अश्रु। ठीक है। फिर है आसमान का समानार्थी शब्द, तो बच्चों क्या है? वो है अंबर। आसमान और अंबर एक ही मतलब एक ही चीज है, लेकिन नाम अलग अलग हैं। फिर है आपकी बात। बारिश को लेकर हर व्यक्ति का अनुभव भिन्न होता है। बारिश आने पर आपको कैसा लगता है बताइए। तो आप लिखोगे, बारिश आने पर मुझे बहुत अच्छा लगता है। चारों ओर ठंडी हवाएं चलती हैं और पूरे शरीर में ताजगी भर जाती है। फिर नेक्स्ट है, आपको कौन सी ऋतु सबसे अधिक प्रिय है और क्यों बताइए। तो मैंने इसका उत्तर लिखा है, मुझे सर्दी की ऋतु सबसे अधिक प्रिय है क्योंकि इस समय मौसम ठंडा होता है और कई प्रकार के गर्म व्यंजन खाने को भी मिलते हैं। तो बच्चों, मुझे कौन सी ऋतु अच्छी लगती है? मुझे सर्दियों की ऋतु अच्छी लगती है। क्यों? क्योंकि मौसम जब वो बहुत ठंडा होता है और हमें जो गर्म व्यंजन होते हैं उनको खाने में भी बहुत मजा आता है सर्दियों की ऋतु में। ठीक है, आपको जो ऋतु अच्छी लगती है आप यहाँ पे वो लिख सकते हो। फिर है समाचार माध्यमों से। प्रत्येक मौसम समाचार के विभिन्न माध्यमों, इलेक्ट्रॉनिक या प्रिंट या सोशल मीडिया के प्रमुख समाचारों में रहता है। संवाददाता कभी बाढ़ तो कभी सूखे या भीष्म ठंड के समाचार देते दिखाई देते हैं। आप भी बन सकते हैं संवाददाता या लिख सकते हैं समाचार। अत्यधिक गर्मी, सर्दी या बारिश में अपने आपने जो स्थिति देखी है उसका आंखों देखा हाल अपनी कक्षा में प्रस्तुत कीजिए। तो बच्चों, ये आपको खुद से करना है। ठीक है, आपको क्या करना है कि अगर आपने कभी बहुत ज्यादा सर्दी, ठंड, गर्मी, बारिश, ठीक है, इन सब चीजों में, इन सब मौसमों में आपने जो स्थिति देखी है आपको अपनी कक्षा के अंदर वो बताना है। फिर है सृजन। नाम देना भी सृजन है। ऊपर दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए और इसे एक नाम दीजिए। तो बच्चों ये क्या है? ये है डेजर्ट लिली। ओके, ये इस पौधे का क्या नाम है? Desert lily. अब नेक्स्ट है इन्हें भी जाने।
इस कविता में नगाड़े की ध्वनि का उल्लेख है। बजा नगाड़े जगा रहे हैं बादल धरती की तरुणाई। नगाड़ा भारत का एक पारंपरिक वाद्य यंत्र है। कुछ वाद्य यंत्रों को उन पर चोट कर बजाया जाता है, जैसे ढोलक, नगाड़ा, डमरू, डफली आदि। नगाड़ा लोक उत्सवों के अवसर पर बजाया जाता है। होली जैसे लोक पर्व के अवसर पर गाए जाने वाले गीतों में इसका प्रयोग होता है। नगाड़े को जोड़े में भी बजाया जाता है। इसमें एक ही ध्वनि पतली तथा दूसरे की मोटी होती है। तो देखिए बच्चों, ये क्या है? ये जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है इसका नाम है नगाड़ा। अब नगाड़ा जो है वो कब बजता है? वो बजता है त्योहारों पर। और ये क्या है? ये पार, एक पारंपरिक वाद्य यंत्र है, ठीक है। अब देखिए, अब ये जो है इस पे हम क्या करते हैं, इस पे हम चोट बजा कर, देखिए ये जो आदमी है इसके हाथ में स्टिक्स हैं, तो ये स्टिक्स को इस नगाड़े के ऊपर मार रहा है और फिर जो इसमें से साउंड प्रोड्यूस हो रही है ना, तो नगाड़ा जो है वो हम उसके ऊपर मार मार के इसको बजाते हैं। और कौन कौन से ऐसे वाद्य यंत्र हैं जिनको हम मार मार के बजाते हैं, जैसे ढोलक, डमरू, डफली, ठीक है, ये सब। अब है खोजबीन। आपके यहाँ उत्सवों में कौन सा वाद्य यंत्र बजाए जाते हैं, उनके बारे में जानकारी एकत्र करें और अपने समूह में उस पर चर्चा करें। तो बच्चों ये भी आपको खुद से करना है। फिर है आइए इंद्रधनुष बनाएं। अब ये जो यहाँ पे आपको रेक्टेंगल सी जगह दी गई है ना, इसके अंदर आपको इंद्रधनुष बनाना है। इंद्रधनुष हम किसे कहते हैं बच्चों? रेनबो को। तो यहाँ पे आपको रेनबो को बनाना है। आपके प्रश्न उत्तर खत्म होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बच्चों बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।